कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में बीजेपी की बैठक हुई और इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा भी की गई है। साथ ही फैसला लिया गया कि भारतीय जनता पार्टी भूपेश सरकार के खिलाफ निंदा प्रस्ताव पारित करेगी। इसमें सीएम bhupesh baghel के इस्तीफे की मांग की जाएगी। आपको बता दें कि भूपेश सरकार के खिलाफ निंदा प्रस्ताव पारित करने की बात बीजेपी के द्वारा की जा रही है। वहीं अब सीएम bhupesh baghel के इस्तीफे की भी मांग की जाएगी। भारतीय जनता पार्टी भूपेश सरकार के खिलाफ निंदा प्रस्ताव लेकर आने वाली है। रायपुर के कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में आज बीजेपी की बैठक हुई, बैठक संपन्न हुई और इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा भी की गई, जिनमें फैसला लिया गया है कि भारतीय जनता पार्टी अब भूपेश सरकार के खिलाफ निंदा प्रस्ताव पारित करेगी, जिसमें भूपेश सरकार से इस्तीफे की मांग भी की जाएगी। आज बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा की गई है, जिसमें से एक है अब भूपेश सरकार के खिलाफ निंदा प्रस्ताव पारित किया जाएगा। बीजेपी के इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा की गई। रायपुर के कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में बीजेपी के तमाम बड़े नेताओं के बीच ये बैठक हुई, जहां पर पूर्व मुख्यमंत्री raman singh भी मौजूद थे और उन्हीं की मौजूदगी में कई अहम मुद्दों पर चर्चा की गई और ये फैसला लिया गया है कि अब बीजेपी भूपेश सरकार के खिलाफ निंदा प्रस्ताव लेकर आएगी। और इस पर अधिक जानकारी के लिए हमारे सहयोगी रेवेंद्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रेवेंद्र, भूपेश सरकार के खिलाफ एक फैसला लेकर आई है बीजेपी, आज बैठक संपन्न हुई जिसमें यह फैसला लिया गया है, जिसमें अब निंदा प्रस्ताव पारित किया जाएगा। किस प्रकार से देखते हैं आप बीजेपी के इस फैसले को और अन्य मुद्दों पर भी चर्चा की गई, इस पर पूरी अपडेट लेंगे आपसे।
जितने भी प्रकार के जो कार्यक्रम अभी जो हाल ही फिलहाल में चुनावी रणनीतियों के अनुसार की जाएगी उस अनुसार से वो कार्य को पूरा करेंगे। साथ में raman singh ने बड़ा बयान ये भी दिया। साथ में उन्होंने कहा पीएससी के मामलों में जो संदेह उत्पन्न हो रहा है और उन्होंने साफ तौर पे नाम लेकर भी कहा कि bhupesh baghel की सरकार के द्वारा इस साल जिस प्रकार से जो मेरिट लिस्ट में टॉप 20 स्टूडेंट के नाम आए हैं वो बड़े अधिकारी या तो मंत्रियों के या तो सचिव के पुत्र और बेटी बेटी के नाम आए हैं, जिस पर ये एक संदेहात्मक प्रश्न सवाल उठता है कि पीएससी जैसे बड़े संस्थान, पवित्र संस्थान को अगर इस पर कोई गड़बड़ी या घोटाला किया जाता है तो इसका भी सरकार जिम्मेदारी है। इस बयान को लेकर भी काफी गहमा गई है। और तो और जब सब इसके बाद जब कार्य समिति की बैठक संपन्न हुई तो बाहर विधायक शिवरतन शर्मा और पूर्व कैबिनेट मंत्री केदार कश्यप सामने आए और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि सरकार के खिलाफ वो निंदा प्रस्ताव पारित करेगी। जिस प्रकार से 2000 करोड़ का शराब घोटाला, चावल घोटाला और भी जो घोटाले द्वारा किए गए हैं उनके जो भाजपा ने आरोप लगाए थे, फिर साथ में ईडी की जो कार्रवाई होती उन सभी चीजों को लेकर बयानबाजी किया है। क्योंकि ईडी की कार्रवाई को इसलिए लोग पुख्ता मान रहे हैं क्योंकि ईडी ने जो कोर्ट में सबूत पेश किए थे वो पक्के हैं और इस पे न्यायालय द्वारा किसी की जमानत नहीं हुई है। तो इस पर वो मुद्दा बना रहे हैं कि जो 4 साल से हमने लगातार शराब घोटाले को लेकर बात की थी, जिसको ईडी ने पूर्णतः आज प्रसिद्ध किया है कि भाजपा ने जो भ्रष्टाचार के आरोप सरकार पर लगाए थे वो कहीं ना कहीं सही थे। तो इस प्रकार की पूरी बयानबाजी देखी गई और साथ में निंदा प्रस्ताव पारित करने के बाद वो आम जनता तक जाएंगे और आम जनता में जिस प्रकार से जो बातें होनी चाहिए सरकार विपक्ष के खिलाफ, सरकार के खिलाफ जो विपक्ष बातें करेगी वो आम लोगों तक पहुंचाएगी। तो इस प्रकार से पूरा वातावरण आज कार्य समिति का रहा और बयानबाजी का भी दौर भी देखा गया कार्य समिति की बैठक।
जी बिल्कुल रेवेंद्र, तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपको बता दें, आज बीजेपी की बैठक हुई। रायपुर के कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में बीजेपी की ये अहम बैठक हुई है, जहां पर तमाम बड़े नेता भी मौजूद थे और उनकी मौजूदगी में भूपेश सरकार के खिलाफ निंदा प्रस्ताव पारित करने का एक फैसला लिया गया है, जिसमें अब bhupesh baghel से इस्तीफे की मांग भी की। उन्होंने प्रदेश की कांग्रेस सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने पीएससी में परिणाम में हुई गड़बड़ी को लेकर कहा कि पीएससी में इतना बड़ा अगर संदेह उत्पन्न हो रहा है तो chhattisgarh के युवाओं के लिए, उनके भविष्य के लिए खतरा है। जो नाम सामने आ रहे हैं वह संदेहात्मक हैं और इन पर अब आगे कार्रवाई भी की जाएगी, आगे देखरेख भी की जाएगी। और परिणाम में हुई गड़बड़ी को लेकर raman singh का एक बड़ा बयान सामने आया है।
पीएससी में अद्भुत रिजल्ट आया है। टॉप 20 में वो लोग आ रहे हैं जो अद्भुत प्रतिभावान हैं। प्रतिभा की कमी नहीं है, मगर बड़े बड़े अधिकारियों के बच्चे, बड़े बड़े उद्योगपतियों के, पहली बार हुआ है कि कोई गरीब का बच्चा कोई अनुसूचित जाति जनजाति का पिछड़ा वर्ग का बच्चा पीएससी की पारदर्शिता पर उंगली उठाने का काम पूरे प्रदेश में चल रहा है। लाखों बच्चों का भविष्य खतरे में। यदि ये सही साबित होता है, ये जो आरोप प्रत्यारोप लग रहा है, जो हवा में जो आरोप लग रहा है, यदि सही होता है तो chhattisgarh के सबसे पवित्र संस्थान को दूषित करने का आरोप भी लगेगा।